नमस्कार आज हम आलू और गमार की फली की सबजी बनाएंगे उसके लिए हमने दो आलू और धाइसो गिराम फली लिए उसको दो कर हमने छोट छोटे पीस काट लिए हैं आलू को छील कर हमने इस तरह से चार चार पीस कर लिए हैं एक आलू में से छोटे छोटे इस तरह से हमने सब्जी काट ली है पूरी और अब हमने तेल गरम कर लिया है एक बड़ी चमच हमने इसमें तेल डाला है वन फो टी स्पून हमने इसमें जीरा डाला है और अपने टेस्ट के नवसार लसुन लिया है जो हमने तीस करकर के इसमें डाला है अब इसमें हम हरी मिर्ची डाल देंगे और इसमें ये कटी हुई सब्दी डाल देंगे अब इसमें वनफोर्टी स्पून हम हल्दी डालेंगे तेश्ट अनुसार लाल मिर्ची हाफ्टी स्पून धनिया और तेश्ट अनुसार नमक अब मसाले को अब हम मिला देंगे और इसे अब हम मिला कर प्लेट से ढख देंगे हमें गैस को मीजियम पर रखना है और प्लेट अटाकर अब हम एक दो मिनट बाद देख सेंगे आलू गले या नहीं बने हैं अच्छे से अभी आलू पके नहीं है इन्हें वापस हम प्लेट से ढख देंगे अब दुबारा से इसे मिला कर और आलू देखेंगे आलू अच्छे से पप चुके हैं सब्जी तयार हो गई है अब इसमें हम गरम मसाला डालेंगे हाफ टी स्पून और हाफ टी स्पून ही हम इसमें हम चूर डालेंगे और मिला देंगे और गैस बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक और सस्क्राइब करें धन्यवाद